दोस्तों जी ट्वेंटी का समिट बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाला है। उससे पहले हमारे प्रधानमंत्री जी का एक इंटरव्यू आया है। इस इंटरव्यू में ना इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली है। वो बात क्या है? इन्होंने बात करी है कि देखो काफ़ी बार ना क्या होता है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं वो किसी चुनाव को जीतने के लिए अलग-अलग तरह से जो वोटर्स होते हैं उनको लुभाने की कोशिश करती है, ठीक है। और इस तरह की जो पॉपुलिस्टिक पॉलिसीज होती है ना, उस वजह से शॉर्ट टर्म के अंदर तो उनको सत्ता मिल जाती है, पर लॉन्ग टर्म के अंदर ना जो नुकसान होता है वो कहीं ना कहीं आम जनता का ही होता है, वो गरीबों का ही होता है। सर वो कैसे? देखो आप खुद सोचो, अगर मान लो एक कोई सरकार बन गई और ये सरकार ने कुछ ऐसा काम किया कि लोगों को तो खुश कर दिया, पर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कर्जा उस पर्टिकुलर सरकार के ऊपर आ गया, तो लॉन्ग टर्म के अंदर मुझे बताओ किसका नुकसान हो रहा है? नुकसान तो आम जनता का ही हो रहा है। ये जो कर्ज सरकार ने लिया है कोई अपनी जेब से थोड़ी लिया है, वो मेरे और आपके जो जैसे जो टैक्स पेयर्स हैं उनकी जेब से तो लिया है। तो इन दी एंड तो लोगों को ही सफ़र करना पड़ेगा ना भाई। आ-, आई बात समझ में? तो इस तरह से जो चीज़ें होती हैं ना कि लॉन्ग टर्म के अंदर इसका इम्पैक्ट जो आता है वो गरीबों के ऊपर, आम जनता के ऊपर, उन सभी के ऊपर ही आता है। तो इस वजह से इन्होंने बात करी है कि जो अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट्स है ना, उनको इस चीज़ के बारे में सोचना चाहिए, जो पॉलिसीज होनी चाहिए वो फिस्कली इम्प्रूडेंट नहीं, प्रूडेंट पॉलिसीज को यहाँ पे लाना चाहिए। और ये बात प्रधानमंत्री जी ने अब करी है, पर इससे पहले एक साल पहले से भी ज़्यादा I think Reserve Bank of India की एक रिपोर्ट निकली थी जहाँ पर उन्होंने बात करी थी हमारी अलग-अलग स्टेट्स की फिस्कल सिचुएशंस क्या है। तो वहाँ देखा गया था, जैसे पंजाब की बात कर लें तो पंजाब के ऊपर कर्जा बहुत ज़्यादा है, राजस्थान के ऊपर कर्जा बहुत ज़्यादा है। इस तरह से और भी स्टेट्स का इन्होंने काफ़ी सारी जिक्र किया था। ज़्यादातर स्टेट्स का ना कर्जा काफ़ी ज़्यादा हो चुका है इंडिया के अंदर। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। उसी तरह से कुछ और भी न्यूज़ है। हमारा जो आदित्य एल वन है, ठीक है ना, डेफिनेटली सही डायरेक्शन में जा रहा है। इसके रिगार्डिंग आज मैं आपको क्वेश्चन भी दूंगा, तो वो भी आप नीचे अटेम्प्ट कीजिएगा। तो दोस्तों डेट है आज की 4 September 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर News Discussion के अंदर। पहले टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is CCI, competition commission of India. देखो अभी क्या हुआ है ना, सीसीआई ने विस्तारा और एयर इंडिया इनके मर्जर को अप्रूवल दे दिया है। थोड़ा सा ना हमें यहाँ पे न्यूज़ नहीं समझनी, पर हमें समझना है सीसीआई क्या होता है। एक्चुअल में अगर थोड़ा हिस्ट्री में जाए ना तो 1969 में ना हमारे पास एक एक्ट हमने लेकर आए थे, उसका नाम क्या था, एमआरटीपी एक्ट। आपको इस एक्ट को डिटेल में नहीं जाना, क्यों नहीं जाना? क्योंकि इसको हटा दिया गया अब एक्ट को, ठीक है। दरअसल में एमआरटीपी क्या था, monopolies and restrictive trade practices, ये एक्ट लेकर आए गए थे, पर इससे कुछ नुकसान हो ज़्यादा हो रहे थे, तो हमने उस एक्ट को रिपील किया कंपटीशन एक्ट के थ्रू। देखो एक्चुअल में आप एक चीज़ समझो, मान लो ना एक एग्जांपल लेके चलते हैं, जैसे जियो की बात कर लेते हैं, ठीक है। जैसे मान लो आज जियो है हमारे पास, एयरटेल है, और भी है हमारे पास, ठीक है, वी है हमारे पास, बीएसएनएल भी है। तो यहाँ पर इस तरह से जब 4-5 प्लेयर्स है ना, तो ऐसा नहीं है कि जियो अपनी मनमर्जी करे या कोई भी इनमें से कोई भी अपनी मनमर्जी करे, ऐसा थोड़ी है।
जियो को भी देखना पड़ता है, एयरटेल भी देखना पड़ता है। इस तरह से सब लोग अच्छे से काम करते हैं, कस्टमर के फ़ायदे के अंदर काम करते हैं। पर लेट्स से एक मान के चलो कि बाकी सारी कंपनीज खत्म होगी, सिर्फ एक ही कंपनी है जियो, तो जियो क्या बन जाएगी? एक तरह से मोनोपोली बन जाएगी, बिल्कुल बन जाएगी। और फिर अगर सिर्फ एक ही कंपनी एग्जिस्ट करेगी इस केस के अंदर और बाकी कंपनीज खत्म कर दी गई हैं, तो होगा पता क्या, फिर जियो अपने मनमर्जी वाले चार्जेस हम पे लगा सकती है। वो बोलेगी कि एक जीबी डेटा चाहिए, चलो हज़ार रुपये दो, इस तरह से कुछ भी लगा सकती है। तो एक्चुअल में ना हमें कुछ ना कुछ चीज़ें देखनी पड़ेंगी। क्या देखनी पड़ेंगी कि कल को लेट से किसी का मर्जर होता है, कोई किसी को टेक ओवर करता है, कहीं उसका नेगेटिव इम्पैक्ट कंपटीशन के अगेंस्ट तो नहीं जा रहा, एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस तो नहीं हो रही। ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे देखनी पड़ती हैं। तो देखता कौन है इस चीज़ को? वो देखता है आपका CCI, competition commission of India. पहले वाला जो एक्ट था ना एमआरटीपी, उसके अंदर हम ना कंपनीज को बड़ा होने से रोक रहे थे, कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था, तो उसको हमने हटा दिया। हमने बोला नहीं, कंपनीज को बड़ा होना जरूरी है, अच्छी बात है, पर ऐसा ना हो कि कुछ ऐसा मर्जर हो या कुछ ऐसा टेक ओवर हो जाए जिससे कहीं ना कहीं कंपटीशन ही खत्म हो जाए और जिससे मोनोपोली बने और उसका नुकसान कहीं ना कहीं हमारी आम जनता को हो। तो ये सारी चीज़ों को मैनेज कौन करता है? हमारा कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। तो इसको बनाया गया था कंपटीशन एक्ट 2002 के अंतर्गत, तो इस वजह से एक्ट के थ्रू बनी है, तो इसलिए क्या होगी, एक ये स्टैट्यूटरी बॉडी होगी, ठीक है। 2009 में इसको कॉन्स्टिट्यूट अकॉर्डिंगली किया गया था। पॉइंट वही है, कोई भी अपनी डोमिनेंट पोजीशन का अब्यूज ना कर पाए, ठीक है ना। जो भी आपके M and A, M and A मतलब मर्जर और एक्विजिशन जो हो रहे हैं, कहीं ना कहीं उसका इफेक्ट इंडिया के अंदर जो कंपटीशन हो रहा है उसके ऊपर ना पड़े, ये सारी चीज़ें इसके द्वारा देखी जाती हैं। सर कौन सी मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है यहाँ पे? हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स। होता क्या है यहाँ पर आपके एक चेयरपर्सन होते हैं एंड 6 से ज़्यादा मेंबर्स नहीं हो सकते, जिनको अपॉइंट कौन करता है? अपॉइंट किए जाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। इसकी ना कुछ यहाँ पे एलिजिबिलिटी है, जैसे ये जो पर्सन जो अपॉइंट किए जाएंगे चेयरपर्सन और जो बाकी मेंबर्स होंगे वो उनका इंटीग्रिटी अच्छी होनी चाहिए, उनकी अच्छी एबिलिटी होनी चाहिए, साथ ही साथ वो क्वालिफाई होने चाहिए ताकि वो हाई कोर्ट के जज हों। बेसिकली वो, मैं ये नहीं कह रहा कि जज हाई कोर्ट के जज होने चाहिए, नहीं, उनकी जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस होनी चाहिए ना वो यहाँ पर सेम है इनके लिए। साथ में ही उनका जो एक्सपीरियंस होना चाहिए वो 15 साल से ज़्यादा का होना चाहिए इन वेरियस फील्ड्स, मतलब इनमें से किसी भी फील्ड के अंदर उनका 15 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस हो सकता है, चाहे वो international trade, economics, business, commerce, इस तरह से काफ़ी यहाँ पे लंबी लिस्ट हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। ये एक ना क्वासी जुडिशियल बॉडी की तरह एक्ट करती है। सर क्वासी जुडिशियल का क्या मतलब? देखो जैसे हमारे कोर्ट्स होते हैं ना, तो दरअसल में ये कोर्ट नहीं होते, पर काम एक्चुअल में कुछ कोर्ट की तरह ही करते हैं, ठीक है। मैं थोड़ा इसके बारे में भी लिख के आया हूँ। क्वासी जुडिशियल बॉडी वो होती है जिसके पावर्स और प्रोसीजर्स कोर्ट के जैसे होते हैं, पर एक्चुअल में वो कोर्ट नहीं होते। जैसे आर्बिट्रेटर हो गया, ट्रिब्यूनल बोर्ड हो गया, इनके पावर्स भी वैसे ही होते हैं, ये किसी को समन वगैरह कर सकते हैं जैसे कोर्ट कर सकता है, पर एक्चुअल में ये कोर्ट होते नहीं है। तो क्वासी जुडिशियल बॉडी उसी को यहाँ पर बोला जाता है जिसकी पावर्स और प्रोसीजर कोर्ट के जैसे रिसेंबल करती हैं, ठीक है। इसका रोल देख लेते हैं। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का वैसे मैंने आपको समझा ही दिया, लोगों के अंदर अवेयरनेस क्रिएट करना कंपटीशन बाजार से मुद्दे के ऊपर, ये चेक करना ताकि कुछ ऐसी प्रैक्टिस ना हो जिससे कंपटीशन खत्म हो, हमारे कंज्यूमर्स का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट रहे, ये सारी चीज़ें इसके द्वारा देखी जाती हैं। चलते हैं हमारे अगले टॉपिक की तरफ, that is 10 billion UPI transactions. ठीक है, देखो यूपीआई के बारे में I don't think मुझे आपको समझाने की जरूरत है, आप में से ज़्यादातर लोग इसको यूज़ करते ही होंगे, बट ठीक है, थोड़ा सा फिर भी हम समझ लेंगे इसमें क्या है। ठीक है, एक्चुअल में यूपीआई में होता पता क्या है, यूपीआई एक सिस्टम है जो मल्टीपल बैंक अकाउंट्स को आपको एक सिंगल मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर पावर कर देता है। अब आज के टाइम के ऊपर देखो आप कैसे भी, चाहे आपके पास ना कुछ भी हो, यूपीआई ना एक्चुअली एक प्लेटफॉर्म की तरह है। इसके माध्यम से ना आप किसी को भी पैसे भेज सकते हो, डायरेक्टली बैंक टू बैंक आप यहाँ पे पैसे भेज सकते हो। अब चाहे आपके पास लेट से आपके पास पेटीएम का ऐप है और सामने वाले बंदे के पास लेट से फ़ोन पे है, तो भी आप डायरेक्टली भेज पाओगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यूपीआई ने ये सारी चीज़ें पॉसिबल कर रखी हैं। तो यूपीआई दरअसल में स्टार्ट किया गया था एनपीसीआई के द्वारा, national payment corporation of India. उसके साथ साथ आप आरबीआई हो गया, इंडियन बैंक एसोसिएशन, ये भी साथ में देखने को मिल जाते हैं। अब एक्चुअल में समझना कि हुआ क्या है। देखो यूपीआई ने ना अगस्त महीने के अंदर 10 बिलियन से भी ज़्यादा ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड किए हैं। बिलियन समझते हो ना, बिलियन मतलब होता है 100 करोड़, और 10 बिलियन मतलब 10 इंटू हंड्रेड, तो 1000 करोड़ से भी ज़्यादा ट्रांजैक्शन सिर्फ और सिर्फ हमारे अगस्त महीने के अंदर हुई हैं। और ये पहली बार ऐसा हुआ है कि 10 बिलियन को हमने क्रॉस किया है। पिछले महीने में ना जुलाई के अंदर हम जस्ट 10 बिलियन से कम रह गए थे, 9.96 बिलियन था, पर इस अगस्त महीने के अंदर हमने इस चीज़ को भी क्रॉस कर दिया। अब देखो ये बात आपने भी नोटिस करी होगी, आजकल जैसे आप मान लो कुछ सब्जियां खरीदने गए, ठीक है, तो वहां पर भी लोग कैश नहीं कैरी करते, लोग यूपीआई पे कर देते हैं। दूध लेने जाते हैं वहां पर भी यूपीआई से पे कर देते हैं। अलग अलग जगह आप तो हर जगह ही आपको यूपीआई देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करेंगे ना तो लगभग 50% ईयर ऑन ईयर की ग्रोथ हमें यहाँ पर यूपीआई के ट्रांजैक्शंस के अंदर देखने को मिल रही है। तो अपने आप में बहुत ही बड़े नंबर हैं। तो जो हम बात कर रहे थे ना, देखो जो कैश को थोड़ा हम कम करें, कहीं ना कहीं उस डायरेक्शन में हम डेफिनेटली जा भी रहे हैं। मतलब ऑल्दो कैश है अभी भी मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा कैश है, बट ये जो डिजिटल ट्रांजैक्शन है ना, इसने बाकी चीज़ों को कहीं ना कहीं कम करने के लिए काफ़ी अच्छे कदम हमें यहाँ पे देखने को मिल गए हैं। तो ये तो नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस थे, एक्चुअल में वैल्यू कितनी ट्रांजैक्ट हुई है, वो वैल्यू ट्रांजैक्शन हुई है, ठीक है ना, आपके लगभग 15.4 से 15.6 लाख करोड़ के बीच में। जुलाई के अंदर 15.33 लाख करोड़ थी, उसको हमने यहाँ पे अकॉर्डिंगली एक्सीड कर दिया है। थोड़ा एनपीसीआई का भी देखें तो एनपीसीआई का ना एक्चुअली टारगेट पता क्या है कि हम 30 बिलियन ट्रांजैक्शंस चाहते हैं पर मंथ। अभी कितना टारगेट अचीव किया है, 10 बिलियन का, हम मूव करना चाहते हैं 30 बिलियन टारगेट पर मंथ, ये 2 से अगले 3 साल के अंदर ये अचीव कर लेंगे। एनपीसीआई के बारे में आप जानते ही होंगे, ठीक है ना, 2000 जो सात के अंदर जो पेमेंट एक्ट था, पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट जो था, उसके प्रोविजंस के अंतर्गत इसको बनाया गया था। RBI, reserve bank of India और इंडियन बैंक एसोसिएशन, इन दोनों का यहाँ पे इनिशिएटिव है। और ये ना एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है।
अब आप लोग सोच रहे होंगे सर ये नॉट फॉर प्रॉफिट क्या होता है? देखो एक होता है प्रॉफिट वाली जो फॉर प्रॉफिट होती है, एक होती है नॉट फॉर प्रॉफिट। अगर मान लो एनपीसीआई को जो अलग अलग इनिशिएटिव्स हैं उसके थ्रू कुछ पैसा कमाती भी है ना, वो कुछ प्रॉफिट मिलता भी है, तो ऐसा नहीं है कि प्रॉफिट उसके ओनर्स को जाएगा, नहीं नहीं नहीं, वो प्रॉफिट वापस से कंपनी में इन्वेस्ट कर दिया जाएगा ताकि कंपनी को आगे और बढ़ाया जा पाए। गेटिंग द पॉइंट? ये आपको कंपनीज एक्ट 2013 का जो सेक्शन 8 है ना, उसके अंदर नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी की तरह इसको इनकॉर्पोरेट किया गया है। आई होप ये बात भी आप समझ गए होंगे, ठीक है ना। बाकी आप देख ही सकते हो, ठीक है। इनफैक्ट जो इस बार का इकोनॉमिक सर्वे था ना, उसके अंदर भी ना इसको बहुत बढ़ा चढ़ा कर इसको बताया, बढ़ा चढ़ा कर नहीं बोलूँगा, मतलब इसकी काफ़ी तारीफ करी गई थी कि यूपीआई काफ़ी अच्छी चीज़ है। साथ में ही बहुत सारी कंट्री के साथ हम कोलैबोरेट भी कर रहे हैं ताकि यूपीआई वहाँ पर भी यूज़ हो पाए। तो यूपीआई इंडिया की बहुत बड़ी अचीवमेंट्स में से हमें एक देखने को मिल जाता है। अब एक चीज़ ना यहाँ पे आप और देखो, ठीक है ना, आप आज के टाइम के ऊपर हर जगह आपको यूपीआई यहाँ पे देखने को मिल भी जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी जो आपको यूपीआई के रिगार्डिंग यहाँ पे पता होनी चाहिए थी। और साथ में अगर आप नोटिस करो अलग-अलग जो आपकी ऐप्स हैं, आपका गूगल पे हो गया, पेटीएम हो गया, क्रेड हो गया, ये सारी देखने को मिल जाती हैं। यूपीआई शेयर में अगर मैं बात करूँ ना, तो फ़ोन पे जो ऐप है वो सबसे आगे है, ठीक है। फोर्टी परसेंट, फोर्टी सेवन परसेंट जो यूपीआई ट्रांजैक्शन है वो फ़ोन पे पे होती हैं। बाकी जो 35% है वो आपका जो गूगल पे हो गया उसके ऊपर होती हैं, और तीसरे नंबर पे हमारा जो पेटीएम है वो आ जाता है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। बाकी डीमोनेटाइजेशन जो हुआ था, बाकी पेंडेमिक के टाइम के ऊपर भी, ये सारी चीज़ों ने भी कहीं ना कहीं हमें यूपीआई की तरफ ज़्यादा मोड़ दिया है। तीसरा हम डिस्कशन करें जी ट्वेंटी कल्चर कॉरिडोर, और यहाँ पर ना एक्चुअल में आपको कुछ Homework दूंगा, ठीक है ना। रीज़न बीइंग कि एक्चुअल में आप सभी ने ये चीज़ें स्टार्टिंग में पढ़ रखी हैं, बस आपको रिवीजन की ज़रूरत है। सर क्या चीज़ें हमने पढ़ रखी हैं, पहले तो ये डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले थोड़ी न्यूज़ समझते हैं। देखो आने वाले दिनों के अंदर आप जानते हो, ठीक है ना, जी ट्वेंटी का समिट होगा न्यू दिल्ली के अंदर, बिल्कुल सही बात है। तो इस केस के अंदर ना हमारे यहाँ पे कल्चर कॉरिडोर एक बनाया जा रहा है। कल्चर कॉरिडोर का क्या मतलब सर? देखो एक्चुअल में आप नोटिस करो यहाँ पर 19 कंट्रीज हैं हमारी, ठीक है, जी ट्वेंटी के अंदर, और साथ साथ यूरोपियन यूनियन है, और इसके अलावा कुछ हमारे स्पेशल इन्वाइटीज़ भी हैं। तो ये सारी कंट्रीज़ के अंदर ना कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट कुछ कल्चरल चीज़ें होती हैं। इंडिया के अंदर तो बहुत सारी चीज़ें हैं, उसी तरह से बाकी कंट्रीज़ के अंदर भी हैं। तो कल्चर कॉरिडोर के अंदर क्या होगा ना, यहाँ पर इन सभी चीज़ों का एग्जीबिशन लगाया जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, आप यहाँ पे एग्जांपल से समझना। जैसे आपको, आप जानते हो ना, जैसे आपने वो पढ़ा होगा इंडस वैली सिविलाइजेशन, वहाँ पे आपने लॉस्ट वैक्स टेक्निक के बारे में जानते होंगे। तो ये लॉस्ट वैक्स टेक्निक हमारी यहाँ पे जो भारत मंडपम है, जहाँ पे ये होगा जी ट्वेंटी समिट, उसकी सेकंड फ्लोर पे आपको ये कल्चर कॉरिडोर देखने को मिलेगा, वहाँ उसको डिस्प्ले किया जाएगा। उसी तरह से जर्मनी की जो गुटनबर्ग बाइबल है उसको यहाँ पे डिस्प्ले किया जाएगा। हमारे कुंभ मेला जो होता है भारत के अंदर, उसको यहाँ पे इस तरह से डिस्प्ले किया जाएगा। चाइना का फहुआ लिडेड जार हो गया, उसको डिस्प्ले किया जाएगा। साथ में ही कॉटल, ठीक है ना, मैक्सिको की ये जो है इसको यहाँ पे डिस्प्ले किया जाएगा। ऐसे बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हैं। दरअसल में बात पता है क्या है, हम बिलीव करते हैं वसुधैव कुटुंबकम के अंदर, दैट इज क्या मतलब है इसका? One world one family one future के अंदर, ठीक है ना। तो वही चीज़ को हम डिस्प्ले यहाँ पे कर रहे हैं एंड अकॉर्डिंगली हम आपस में एक आइडिया दे रहे हैं इक्वालिटी का, शेयर्ड आइडेंटिटी का, उसकी बात करी जा रही है। कुछ ना इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये है अष्टाध्यायी, ठीक है ना, पाणिनि की आप जानते हो अष्टाध्यायी के बारे में। अष्टाध्यायी में ना देखो दो वर्ड से बना है, एक है आपका अष्ट, एक है आपका अध्यायी। अष्ट का मतलब क्या होता है? अष्ट का मतलब होता है एट, अध्याय का मतलब होता है चैप्टर्स। तो एक्चुअल में ना पाणिनि के द्वारा जो अष्टाध्यायी को लिखा गया है, यहाँ पर आपके संस्कृत लैंग्वेज के रूल्स के बारे में जिक्र किया गया है, तो ये चीज़ भी डिस्प्ले होगी, ठीक है ना। तो ये चीज़ भी, इसको भी आप नोटिस करना, फोर्थ सेंचुरी बीसी के एंड की तरफ ये लिखा गया था अष्टाध्यायी। इसके अंदर संस्कृत को कैसे आपको ग्रामेटिकली करेक्ट चीज़ें होती हैं, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल जाती हैं। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारी चीज़ें आपने आर्ट एंड कल्चर में पढ़ रखी हैं, बस आपको रिविजन करने की जरूरत है। और क्या क्या चीज़ें सर हमें पढ़नी है आपको, देखो जैसे मैग्ना कार्टा, मैग्ना कार्टा के बारे में आप जानते होंगे, ठीक है ना। पॉलिटी के अंदर भी जब आप पढ़ते हो ना फंडामेंटल राइट्स वगैरह, तो आप मैग्ना कार्टा के बारे में पढ़ते हो। तो यूके के अंदर जब बात कर रहा हूँ मैं 1215 की, वहां पर वहां के जो किंग थे, किंग जॉन, इंग्लैंड के जो किंग थे ना किंग जॉन, ठीक है ना, उनके द्वारा एक चार्टर दिया गया था। यहाँ पर लोगों को बहुत सारे राइट्स दिए गए थे। तो अपने आप में ना मैग्ना कार्टा जब लोगों को राइट्स मिलने शुरू हुए, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट लैंडमार्क इवेंट शो करता है। तो मैग्ना कार्टा को भी यहाँ पे डिस्प्ले किया जाएगा, जो कि यूके का की तरफ से है। उसी तरह से ऋग्वेद, ठीक है, ऋग्वेद तो आप सभी जानते ही हैं, ठीक है। तो इस वजह से यह भी आर्ट एंड कल्चर के अंदर आपने ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद, इनके बारे में आपने पढ़ा ही है, ठीक है। तो ऋग्वेद को भी आप यहाँ पे अपने एंड पे रिवाइज कर सकते हो। संस्कृत रिलीजियस टेक्स्ट है, बहुत ही पुराना माना जाता है, ठीक है ना, ओल्डेस्ट टेक्स्ट माना जाता है इंडो यूरोपियन लैंग्वेज के अंदर, तो अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसी तरह से यहाँ पर हमारे जो लिविंग रूट ब्रिजेस हैं, ठीक है, मुझे बताओ कौन सी स्टेट के अंदर है ये, ये बताओ मुझे। लिविंग रूट ब्रिज आपको कहाँ देखने को मिलेगा, मुझे नीचे कमेंट्स में एक बार बताना। तो लिविंग रूट ब्रिजेस को भी यहाँ पे डिस्प्ले किया जाएगा। तो इंडिया की ना जो अलग अलग कल्चरल हेरिटेज है उसको यहाँ पे डिस्प्ले किया जाएगा। कुछ चीज़ें यहाँ पे फिजिकली डिस्प्ले की जाएंगी, कुछ चीज़ें यहाँ पे डिजिटली डिस्प्ले की जाएंगी, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हम इंडिया शोकेस कर रहे हैं, दूसरी कंट्रीज़ के भी चीज़ें शोकेस हो जा रही हैं, तो इस वजह से बहुत इंपॉर्टेंट हर पर्सपेक्टिव से ये चीज़ें हमारी बन जाती हैं, ठीक है। लास्टली एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, दैट इज़ पटन पटोला, ठीक है ना। ये इस तरह की साड़ीज़ हैं जो हमें गुजरात में देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो अपने आप में ना यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट जो वुवन फैब्रिक टेक्निक है, डबल इकत बोलते हैं, double ikat woven fabric technique जो यहाँ पे यूज होती है, जो कि सिल्क से जनरली बनती है, तो वो पटन पटोला भी गुजरात की यहाँ पे डिस्प्ले करी जाएगी। पटन एक्चुअल में एक एरिया है नॉर्थ गुजरात के अंदर, ठीक है ना, तो इसको जीआई टैग भी मिल रखा है गुजरात का, ठीक है, पटन पटोला को, तो ये भी यहाँ पे डिस्प्ले किया जाएगा। तो इस तरह से अलग अलग चीज़ें यहाँ पे डिस्प्ले करी जा रही हैं, कुछ इंडिया की तरफ से हैं, बाकी फ्रांस की जो आइकॉनिक पेंटिंग है मोनालिसा, ठीक है, मैक्सिको का मैंने स्टैचू आपको दिखाई दिया। उसी तरह से आपको जर्मनी की गुटनबर्ग बाइबल भी हमने देख ली, ठीक है ना। इंडिया की और भी इनफैक्ट ना जो आपकी वैदिक चैंटिंग है उसको भी यहाँ पे डिस्प्ले किया जाएगा। तो आपकी चाहे टेंजिबल कल्चरल हेरिटेज हो गया या इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज हो गया, उन सभी को यहाँ पे डिस्प्ले किया जा रहा है। देखो मैं हर चीज़ तो नहीं बता पाऊंगा, रीज़न बीइंग कि अगर ऐसा करने लगे फिर तो ये आर्ट एंड कल्चर का एक पूरा कोर्स हो जाएगा, बट आपको ये चीज़ें रिवाइज करनी है जो आपने आर्ट एंड कल्चर के अंदर पढ़ रखी हैं।
ठीक है ना। चाइना का हमने बता दिया, इटली का अपोलो जो का स्टैचू हो गया, मैग्ना कार्टा हमने बात कर ली। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको इसके रिगार्डिंग पता होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, दैट इज़ मेरी माटी मेरा देश कैंपेन, ठीक है। अभी जो हमारे होम मिनिस्टर जी हैं उन्होंने यहाँ पे इस पर्टिकुलर, अ, अमृत कलश यात्रा को इनॉग्रेट किया है अंडर द मेरी माटी मेरा देश कैंपेन। पहली बात तो ये जानो कि मेरी माटी मेरा देश कैंपेन है क्या। देखो हमारे देश के बहुत ही जो, अ, बहादुर जवान हैं, ठीक है ना, उन्होंने उनके द्वारा अपनी ना उन्होंने देश के लिए अपनी जो जान कुर्बान कर दी, राइट। उनकी, अ, उनको मतलब एक तरह से उनको ऑनर करने के लिए इस कैंपेन को इंस्टॉल, इस कैंपेन को इनिशिएट किया गया है। गेटिंग द पॉइंट. तो मेरी माटी मेरा देश एक्चुअली हमारे बहादुर जवानों को ना यहाँ पे उनको ऑनर करता है। साथ में जो बात हो रही है अमृत कलश यात्रा की, ये इसी का एक हिस्सा है। जो यात्रा है ना, ये मेरी माटी मेरा देश कैंपेन का एक हिस्सा है। यहाँ पर पता क्या होगा, जो 7500 जो पॉट्स हैं, ये बेसिकली जो आपके कलश हैं, उसके अंदर मिट्टी को लेके जाया जाएगा अलग अलग पार्ट्स ऑफ द कंट्री से। वो मिट्टी विद द जो उनके अंदर पौधे होंगे उसको यहाँ पे लाया जाएगा। कहाँ पे, जो हमारा नेशनल वॉर मेमोरियल है, बेसिकली न्यू दिल्ली के अंदर ना नेशनल वॉर मेमोरियल है, वहाँ पर लेकर आया जाएगा। और इनको यूज़ किया जाएगा किस पर्पज़ के लिए, वहाँ पर अमृत वाटिका को बनाने के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर अलग-अलग घरों से, अलग-अलग वार्ड विलेजेस से, हर जगह से मिट्टी लेकर आई जाएगी। अकॉर्डिंगली मिट्टी को यहाँ पे प्लेस किया जाएगा इन पॉट्स के अंदर एंड इनको फिर नई दिल्ली लेके आया जाएगा। फिर यहाँ पे अकॉर्डिंगली अमृत वाटिका के अंदर इसको प्लेस किया जाएगा एंड अकॉर्डिंगली इंडिया के फ्रीडम फाइटर्स को यहाँ पे ऑनर किया जाएगा। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें वर्क करेंगी, ठीक है ना। तो आई होप आपको मेरी मिट्टी मेरा देश कैंपेन भी समझ गए होंगे आप लोग ये कैसे वर्क करता है और अमृत कलश यात्रा आखिर है क्या, ठीक है। Homework थोड़ा आपका आर्ट एंड कल्चर रिवाइज कर लो आज, ठीक है ना, तो वो अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाएगा। कुछ क्वेश्चंस मैं आपको Homework दे रहा हूँ, कोशिश करना इनको आप आंसर करने की। नीचे मुझे कमेंट्स में इन सभी का आंसर बता देना कौन सा ठीक है कौन सा गलत है, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको जस्टिस जी रोहिणी कमीशन आपको बता चुका हूँ पहले, काफ़ी टाइम पहले, बट रिवीजन पर्पसेस के लिए आपको मैं Homework दे रहा हूँ, तो इसका भी मुझे आप आंसर बताना, फिर कल अकॉर्डिंगली इसको भी Discuss कर लेंगे। दूसरा Homework आपका ये रहेगा, ठीक है, आर्ट फॉर्म्स के रिगार्डिंग, क्योंकि आज आर्ट की इतनी ज़्यादा बात हो रही है तो Homework भी आपका आर्ट के रिगार्डिंग ही रहेगा। यहाँ पर बताना कौन सा आर्ट कौन सी स्टेट के साथ मैच करता है और कौन सा नहीं करता, ठीक है। तो क्वेश्चन को ध्यान से आप पढ़ लेना इसको। लास्ट वीक यानी कि सैटरडे को जो Homework दिया था उसको क्विकली एक बार Discuss कर लेते हैं। ईडी की बात हो रही है, क्या ED ministry of corporate affairs है? गलत बात है। ईडी कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आती है? हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर। दूसरा बात, स्पेशल सेशन ऑफ पार्लियामेंट, क्या ये जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ये बोलता है क्या, ये कॉन्स्टिट्यूशन, ये स्पेशल सेशन नहीं आएगा, यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन आएगा। एक्चुअल में कॉन्स्टिट्यूशन क्या ये बोलता है क्या कि पार्लियामेंट एक साल में कम से कम 3 बार मिलेगा? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने बताया था ना, संविधान के अंदर ये लिखा गया है कि 2 सेशंस के बीच में 6 महीने से ज़्यादा का गैप नहीं होना चाहिए, पर ऐसा नहीं लिखा कि कहीं बार कहीं तीन बार तो कम से कम मिलना ही है, ऐसा नहीं लिखा, ठीक है। छः महीने का गैप ज़्यादा नहीं हो सकता, ये बात है। पुलिकली की बात करें तो पुलिकली का मतलब मैंने आपको बताया था, इसको बोलते हैं क्या, टाइगर डांस, लेपर्ड डांस भी बोल देते हैं। तो क्या ये अरुणाचल प्रदेश का फोक आर्ट है? नहीं, ये बात भी गलत है। ये कहाँ से आता है? केरला से हमें देखने को मिल जाएगा, राइट। उसी तरह से जो दो Homework दिए थे, तो काकरापार क्या गुजरात के अंदर है? बिल्कुल करेक्ट है। कायगा, क्या कायगा तो तमिलनाडु के अंदर है? नहीं, कायगा आता है कर्नाटका के अंदर। कलपक्कम जो है वो आता है तमिलनाडु के अंदर, तो इसने ना इंटरचेंज कर दिया इन चीज़ों को। नरोरा की बात करें तो ये यूपी में ही है, तो यहाँ पर दो पेयर्स करेक्ट हैं, दो पेयर इनकरेक्ट हैं, तो आंसर क्या बनेगा? Option number B is the correct answer. तो ध्यान रखना न्यूक्लियर पावर प्लांट की जो लोकेशन है वो आपको पता होनी चाहिए। साथ में बात करें एशियाटिक लॉइंस की बात कर लेते हैं, तो क्या जो एशियाटिक लॉइंस हैं वो यहाँ पर एंडेंजर्ड आईयूसीएन स्टेटस है? The answer is yes. देखो पहली बात ये समझो, जो एशियाटिक लॉइन होते हैं ना वो आपके जो अफ्रीकन लॉइन होते हैं उनसे थोड़े छोटे होते हैं, ठीक है ना। अफ्रीकन वाले जो होते हैं वो बड़े होते हैं और एशियाटिक जो लॉइंस होते हैं वो हल्के से छोटे होते हैं, समझ गए इस बात को, ठीक है। तो एशियाटिक लॉइंस को हम एंडेंजर्ड उनका आईयूसीएन स्टेटस है। और जो एशियाटिक लॉइन है ना वो सिर्फ और सिर्फ अपनी नेचुरल हैबिटेट में कहाँ पाए जाते हैं? इन गिर फॉरेस्ट ऑफ गुजरात। ये भी अपने आप में करेक्ट है। बहुत सारे लोग सोचेंगे कि सिर्फ यहीं पाए जाते हैं, answer is yes, natural habitat के अंदर वो सिर्फ यहीं पे पाए जाते हैं, तो ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर इसका सही आंसर क्या हुआ? Option number C, both one and two. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था आज का सेशन। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel P W only S official पर जाके इस लेक्चर की पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। आई होप आज का सेशन आप सभी को अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.